हेलो फ्रेंड मैं लिंगराज पोटेल किचन किंग में आप सब का स्वागत करता हूँ आज मैं आप सब के लिए पूरी की रेशिपी लेके आया हूँ यह मेरे फ्रेंड की एक रिक्वेस्टेट वीडियो है बहुत सारे लोगों की पूरी फुली फुली नहीं बन सकती है तो इसलिए मैं आज आपको आपकी पूरी कैसे फुली फुली बने यही बताऊंगा और यह जानने के लिए आप प्ली वीडियो के सुरू से लेकर आखिर तक बने रहे और आज मैं जिस तरह से पूरी को बना के रेडि करूंगा आप भी उसी तरह पूरी को बनाए तो आपका पूरी फुली फुली ही बनेगी तो इसलिए आप वीडियो को स्कीप ना करते हुए शुरू से लेकर आखिर तक वाज करें तो फिर चलिए हम रेसीप्य को बनाना स्टार्ट करते हैं यह पहले हमने लिया एक बरतन और बरतन में लेंगे एक पाव के पास पाता उसके बाद लएक नमक को ज्यादा ना डाले एक दम हल known का डाले अब हम नमक को डालने के बाद हाटे में नमक को अच्छी तरह से मिला लेंगे हमने इसको इसको मिला लिया तब इम इसका बीच मैं इक कुआँगे और थोड़ा-थोड़ा करके इसमें पानि येट करेंगे और इसको आप इसको जितने अच्छी तरह से दबा दबा के इसका डो बनाएंगे, यह उतना ही सॉफ्ट बनेगा, यह देखिए दोस्तो, हमारा डो बनके रेडी हो गया है, अब हम इसको ढख के कम से कम पांच मिनिट के लिए छोड़ देंगे, आटा को ढख के रखने से क्या होता है, तो चली अब हम इसे खोल के देखते हैं, यह देखिए, हमारा आटा पहले से ज्यादा सॉफ्ट हो गया है, और अच्छी तरह से फूल गया है, अब देख सकते हैं, अब इसका हम छोटा-छोटा बॉल बना लेते हैं, हमें ज्यादा बड़ा बॉल नहीं बनाना है, अगर हम आटा करके बेले, मैं आपको बेल के दिखाऊंगा, तो फेले हम लेंगे ठोड़ा सा सुखा आटा, और इसको बेलन का जो पीड़ा है, उसमें ऐसे लगा देएंगे, उसके बाद लेंगे आटा का एक बॉल और उसको हलका सा दबा यिसमें फोड़ा अटा लगाए, इसको Nemysko moťa karke nebel a एक ďक दम पतला करके बेल लगाएं आप देखते रहे है मैं कैसे बेल रहा हूं आप अगर मोटा मोटा करके बेल देगे तो यह बिल्कुल भी नहीं फूलेगा यह देखे हमने isko कैसा how Beela है, एकदम पतला है बिल्कुल इसी तर आपको बेलना है और यह देखे हमने सारा पूरी को बेल लिया है अब तेल भी हमारा गरम हो गया है अब हम एक एक करके पूरी को इसमें डाल देंगे यह हमने पहला पूरी को इसमें डाल दिया आप जब भी पूरी को फाय करें गयास को एक हमारा पहला पूड़ी बनके रेडी हो गिया है बिल्कुल सेम प्रोसीजर में हमें एक एक करके सारा पूड़ी को तल लेंगे यह हमने दूसरा पूड़ी को भी डाल दिया आप देखते रहे यह यह भी कैसे धीरे धीरे फूल जाएगी दोस्तों आज मैं जिस तरीके से आपक उसी तरह से बनाए आपका भी पूड़ी मेरे पूड़ी के जैसे ही बिल्कुल फूली फूली बनेगी और हमने जिस तरीके से पूड़ी बनाए इसमें एक दम बहुत कम मात्रा में तेल रहेगा और यह देखिए हमारा दूसरा पूड़ी भी बनके रेडी हो गया है आप द पूड़ी का रेसी पी आपको कैसा लगा मुझे कोमेंट करके जरूर बता है थैंक्स पर वाचिंग में वीडियो फ्रेंड्स